हलो फ्रेंट्स, वेलकम टू मेकनोटक यूट्यूट्यूब चैनल फ्रेंट्स, आज हम फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन मेथड में ये अबजेक्ट ड्रोग करने वाले है यहाँ पर एक्स डैरेक्शन दिया है, उसका मतलब है ये हमारा फ्रेंट व्यू रहेगा तो ये आप देख सकते हो, मैंने यहाँ पर सेक्शन लाइन बना रखी है, वो पोर्षन दिखेगा और यहाँ पर ये पोर्षन भी हमें फ्रेंट व्यू में दिखेगा लेकिन उससे पहले कि आप 3D अबजेक्ट को देख लिजिए, जो मैंने यहाँ पर SolidWorks सौप्टवेर से बनाया है और उसमें आप Front View, Top View and Side View देख लिजिए, उसके बाद मैं यहाँ पर आपको ड्रॉ करके दिखाऊंगा कि Front View, Top View and Side View कैसे ड्रॉ किया जाता है जो 3D अबजेक्ट में आप देख रहे हो, वो आपको डायरेक्टली यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक-एक लाइन ड्रॉ करके समझाऊंगा ठीक है तो स्टार्ट करते हैं यह पॉइंट से तो यह पॉइंट से यह लाइन कितनी है ठीक है तो यहाँ पर यह पॉइंट से यह लाइन यहाँ पर दिया हुआ है 50 mm तो सबसे पहले हम एक-ए-लाइन ड्रॉ करतेंगे ठीक है उसके बाद कोई एक पॉइंट से यहाँ पर Left Hand Side View आएगा वो right side आएगा, मुझे पहले से ही इसकी जगा छोड़के रखनी है यानि कि मैं यहाँ पे मेरा front view draw करूँगा यहाँ पे top view draw करूँगा और left hand side भी यहाँ पे आएगा ठीक है, तो front view ले लेता हूँ, यहाँ से start करते हैं तो यह distance जो है वो 50 mm है तो यहाँ पे यह मैं ले लेता हूँ 50 mm, ठीक है 50 mm पे यह जो point है, वहाँ से यह height कितनी है, 8 mm तो यहाँ से यह height जो है 8 mm मैं ले लेता हूँ यहाँ पे तो यह height 8 mm ले ली मैंने उसके बाद यह point से यह distance कितना है तो यह point से यह distance जो है वो यहाँ पे दिया हुआ है 15 mm तो यहाँ पे 15 mm में ले लेता हूँ तो 8 mm से यहाँ पे यह हो गया हमारा 15 mm ठीक है तो यहाँ तक हम पहुँच गए यहाँ तक ठीक है अब यहाँ से 12 mm की height ले लेते हैं यह point से तो हमारा वो point यह था तो यहां से 12 mm की height में ले लेता हूँ ठीक है तो यहां पे 12 mm की height ले ली और यहां से यह distance कितना है तो वो दिया हुआ है 25 mm ठीक है तो 25 mm की horizontal line में लूँगा तो यहां से 25 mm horizontal line ठीक है तो यह 25 mm आ गया अब वहां से यह point से यह height कितनी है तो यहाँ पे total height दी हुई है 32 अब 32 में से 12 हम बाद कर देंगे ठीक है 32 में से 12 बाद किया तो कितना यहाँ पे रहेगा 20 mm ठीक है तो यहाँ से मैं 20 mm की height ले लेता हूँ तो यह हमारी object की overall height यहाँ पे हमें मिल जाएगी ठीक है 20 mm तो 20 and 12 total हुआ 32 अब यह point पे हम आ गये हैं तो यह point से यह point का distance कितना है कितना रहेगा तो वो आपको यहाँ पे नहीं दिया है लेकिन आपको यहाँ से पता चलेगा तो 42 यहाँ पे है and 25 यहाँ पे है तो total यहाँ पे 42 है और यहाँ पे यह 25 है यहाँ से यहाँ तक तो automatically मुझे 42 minus 25 करेंगे तो ये distance मुझे मिल जाएगा 42 में से 25 बाद करेंगे तो ये distance मुझे मिल जाएगा तो कितना होता है 42 minus 25 that is 17 फिर से गिन लेते है 25 plus 17 किता होता है तो 35 and 7 यानि कि 42 clear है तो ये हमें मिलेगा 17 तो यहां से मैं 17 mm horizontal line ले लूँगा तो यहां से ये 17 mm मैंने horizontal line ले ली ठीक है ओके और फिर ये point मिल गया मुझे अब ये height मुझे लेनी है यहां पे 8 mm तो हमने ये ले लिया तो यहां से ये height कितनी होगी ठीक है तो यहां पे total height जो है वो है 32 ठीक है और 15 प्लस 8 कितना होता है तो वो होता है 23 तो 23 और ये है 32 तो 32 माइनस 23 करूँगा तो मुझे ये मिल जाएगा ये दोनों distance जो है ये distance मुझे मिल जाएगा कितना 32 माइनस 23 राइट तो कितना हुआ ये 9 mm ठीक है तो यहां पे मैं क्या करूँगा height जो है यहां पे height पे 9 mm की vertical line ले लूँगा यहां पे और फिर उसको ये यहां आप से joint कर देता हूँ ठीक है तो basically ये जो green line से मैंने draw किया हुआ है वो आपको यहां पे दिख रहा है ठीक है front view उसके बाद ये जो cross है यहां पे बहले ये tilt है लेकिन जब आप सामने से देख रहे हो तो वो आपको tilt नहीं दिखेगा बलकि वो आपको block के जैसा दिखेगा यहां पे इस तरह से है तो यहां पे मैं 32 की height ले लेता हूँ and यहां से भी उसको join कर देता हूँ तो उस तरह से यहां पे मिल जाएगा ठीक है तो यह हो गया तो यह हो गया आपका front view यह object का front view ठीक है अब 3D object में भी ऐसा ही front view देख रहे होंगे ठीक है तो dimension यहां पे ले ले लेते हैं तो सबसे पहले यह होता है 50 mm यह dimension जो है तो यह dimension जो है 50 mm है यहां यहां पर कर रहा हूँ यह है 9 mm ओके और यह टोटल है 32 mm क्लियर है और यह होगा 42 mm ठीक है तो यह almost dimension मैंने दे दिये हैं ठीक है अब top view देख लेते हैं तो top view में क्या करूंगा तो top view में मैं यहां पर projection line ले लेता हूँ सब की projection line ले लूँगा एकदम light line लूँगा यहां पर मैं इस तरह से तो सब की projection lines ले ली मैंने अब जब आप top view कर रहे हूँ ठीक है तो आप object में भी देख सकते हो आप ऊपर से देख रहे हूँ ठीक है अपने थीडी object में देखा था जो मैंने आपको दिखाया था तो यहां पर यह जो line है total यह आपको straight दिखेंगी जो की back side है तो मैं यहां पर back side draw करूंगा straight line ठीक है न तो यह हो गया total ठीक है 42 प्लस यह जो tilt है यहां से यह line tilt है लेकिन आपको straight ही दिखने वाली है अब total जो width है वो कितनी है 35 तो अब यहां पर यह भी देखना है कि जब आप top view में से देख रहे हो तो आपको कितना portion दिखेगा तो मैं यहां पर line बना के बता देता हूँ एक तो यह portion दिखने वाला है एंड यह portion थोड़ा अलग से दिखा रहा हूँ कि यह portion भी आपको दिखने वाला है तो यह तीन portion आपको देखेगा तो अब यह जो point है वो point कौन सा है यह वाला ठीक है तो यहां से 10 mm फिर यह point और यह point मैच होने वाला है और फिर से आपको यह straight line यहां तक देखेग मतलब कि ये और ये 10 और उसके बाद ये 25 यानि कि टोटल जो है आपको स्ट्रेट लाइन ही दिखने वाली है तो यहाँ पे 35 mm की मैं स्ट्रेट लाइन ले लेता हूँ जो कि हमारे depth बोले जाएगी depth 35 ठीक है ना उसमें 10 mm जो है मैं यहाँ से बता देता हूँ 10 mm तो यह जो 10 mm है वो यह वाली लाइन जो है यहाँ से यहाँ तक यह उपर वाली है और यहाँ पे जो 20 mm है स्ट्रेट 25 mm है वो नीचे वाली है ठीक है तो अब यह point आप हम आ गया है यह point पे तो यह point में भी ऐसा ही वाली लाइन है वो आपको दिखेगी फिर यह vertical line आपको नहीं दिखने वाली और यहाँ से 17 और उसके बाद यह जो भी है यह लाइन आपको दिखने वाली है ठीक है तो यहाँ पे यह पूरी लाइन जो है आपको straight ही दिखने वाली है तो यहाँ पे मैं straight line ड्रॉ कर देता ठीक है फिर आपको बता देता हूँ कि कौन कौन सी line क्या है ठीक है तो यहाँ पे यह जो line है यहाँ तक वो वाली line यह नीचे वाली line है फिर यह point और यह point यह दोनों point आपको उपर से top view से same ही दिखेगा यानि कि यह वाला अब यहाँ से 17 mm कौन सा है यह वाला ठीक है यह ज यहाँ पे जो line है यह वाली वो भी मुझे यहाँ पे straight ही दिखने वाली है ठीक है तो यहाँ पे इस तरह से मैं इसको straight line ले लूगा ठीक है अब जो भी lines है वो मैं यहाँ पे ले लूँगा यान कि यह line भी हमें straight दिखने वाली है तो यह line यहाँ से इस तरह से आएगी यह line जो है वो dotted line है क्योंकि वो नीचे से slot है तो वो मैं यहाँ पे dotted line से दिखा दूँगा ठीक है इस तरह से यह dotted line से मैंने दिखा दिया आपको ठीक है क्योंकि वो portion नीचे की और cut है जो हमें directly नहीं दिखेगा और उपर यह जो portion है 10 mm तो वो point आपको मिलेगा यहाँ पे यह point याने की यह वाला point तो यह triangle है ठीक है यह वाली line आईगी यहाँ पे तो यहाँ पे यह triangle है तो यहाँ पे इस तरह से यह आ गया ठीक है अब आप देख सकते हो यह वाला जो portion है वो यह है ठीक है ना तो होप आप लोग समझ रहे होंगे कि यह किस तरह से मैंने draw किया है ठीक है तो यह आपका almost हो गया top view अब dimensions दे देते हैं यहाँ पे तो यहाँ पे मैं दे देता हूँ यह 10 mm का है total 35 mm का है फिर यह 25 mm का है यह जो dimension है वो कितना है 25 फिर यह जो dimension है अल्रेड़ी दिया हुआ है 50 mm यह 42 mm का है देने की जरूरत नहीं है तो यहाँ पे मैं ले लेता हूँ 10 mm ठीक है तो total depth जो है यहाँ पे वो 35 mm है यहाँ पे 135 mm तो होप आपको यह front view and top view समझ में आ रहा होगा अब हम ले लेते हैं left hand side view तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ यह हमारा front view है यह हमारा top view है और यहाँ पे आएगा left hand side view ठीक है ना तो left hand side view right side आएगा front view के first angle projection method से हम draw कर रहे हैं तो यहाँ पे जो left hand side view है वो मैं उसकी projection lines यहां पर ले लेता हूँ फ्रंट व्यू की प्रोजेक्शन लाइन्स यहां पर ले ले देंगे आपको एक चीज ध्यान में रखना है यह सब लाइन्स जो है एक दूसरे के पैरलल होनी चाहिए ठीक है मैं यहां पर बैठा इस तरह से हूँ कि मैं देख नहीं सकता कि वो प्योरली होरिजोंटल प्रे पैरलल है की नहीं लेकिन आप यह लाइन जो है वो आपको कम्प्लिटली लेनी है ठीक है अब यहां पर साइड व्यू यहां से देखना है तो कौन सा पोर्षन मुझे देखेगा तो मैं आपको यहां पर रेड लाइन से दिखाता हूँ कि कौन कौन सा पोर्षन होगा तो एक तो यह दिखेगा यह पोर्षन हमें दिखेगा दूसरा यह पोर्षन भी दिखेगा ठीक है ओके तो यह दोनों पोर्षन आएंगे तो यहां पर मैं वो दोनों portion बता दूँगा तो यह जो line है यहां से start करेंगे तो यह जो point है यहां से यहां तक की line कितनी है 32 height जो कि यहां पे already 32 mention किया हुआ है तो 32 height है तो मैं यहां पे vertical line है 32 की ले लेता हूँ तो यह line कौन सी दिली हमने यह वाली line यहां से यहां तक अब यहां से नीचे की line कितनी है 35 याने की depth तो मैं यहां पे 35 mm का depth ले लूँगा तो यहां पे 35 mm ठीक है यह point आ गया अब 35 mm से height कितनी है 12 mm तो यहां पे 12 mm की height ले लूँगा मैं ठीक है यहां पे यह projection line actually 12 mm यहां तक है तो यह हमारी हो गई height ठीक है 12 mm उसके बाद यहां से यहां तक यह distance कितना होगा 35 minus 10 यानि कि यहां पे 25 तो यह हमारा हो गया 25 mm distance यहां से यहां तक ठीक है तो आपको यहां पे L जैसा दिख रहा होगा तो फिर यहां से यह line vertical line जो भी बची height में total height में तो वो हम ले लेंगे and यहां पे यह ले लेंगे 10 ठीक है तो यह L shape जो है आपको clearly यहां पे दिख रहा है ठीक है जो है ने बना दिया अब यह जो slot है वो थोड़ा incline है लेकिन आप जब side view से में देख रहा हूँ अब यह जो ठीक है तो यह block हो गया ठीक है अब यहाँ पे 8 mm का cut है ठीक है यह back side पे 8 mm का यहाँ पे cut है तो यहाँ पे वो line कैसे आएगी dotted line से आएगी तो यहाँ पे dotted line कर दी हमने ओके तो इस तरह से यह पूरा orthographic जो है front view top view and left hand side view आप ले सकते हो अब दूसरी line पे एक आएगी जो यहाँ पे है यह वाली आप जब side view में से देख रहे हो तो यह portion आपको नहीं दीखने वाला ठीक है तो यहाँ से वो portion को भी मैं dotted line में बता दूँगा तो यह भी dotted line से बता देते हैं तो इस तरह से हो गया यह front view, top view and left hand side view ठीक है आपको समझ में आया होगा अगर समझ में नहीं आया तो comment में मुझे बताईए कि क्या समझ में नहीं आया कौन सी line समझ में नहीं आया तो मैं आपको try करूँगा समझाने के लिए यहाँ पर dimensions में नहीं दिये लेकिन दे देते हैं तो यह dimension है 35 line आपको light रखनी है dimension की line और projection line बोलेंगे इसको भी light रखनी है ठीक है तो यह 35 है height यहाँ पर 32 है बाकि सब dimension यहाँ पर दे दिये है तो almost यह object आपका complete हो जुका है ठीक है तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा like कर दिजिए अपने friends को अपनी college दूसरी college जहाँ कहीं पर भी अपने friends है उनको share कीजिए ताकि उनको भी यह easily समझ में आए orthographic projection कैसे draw करते हैं ठीक है ठैंक यू जय हिन जय बारत